तो हेलो दोस्तों, bike Parcel के पिछले वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया था कि किस तरीके से आप एक शहर से दूसरे शहर अपने बाइक को Parcel कर सकते हैं ट्रेन से। उस वीडियो को आप लोगों ने बहुत ही प्यार दिया, आज उस पर करीब दो मिलियन व्यूज़ है। आज इस वीडियो में मैं आपको पूरे प्रोसेस के साथ ये बताने वाला हूँ कि किस तरीके से आप bike Parcel के चार्जेस में से करीब हज़ार रुपये सेव कर सकते हैं और bike Parcel करते वक्त अगर आपके बाइक में कुछ डैमेज होती है तो किस तरीके से आप Indian Railway से रिफंड ले सकते हैं, प्रोसेस क्या है उसका। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
बाइक को ट्रेन से Parcel करने के लिए अपने नज़दीकी रेलवे स्टेशन के Parcel डिपार्टमेंट में सुबह 10 बजे पहुंच जाएं और बाइक की टंकी पूरी खाली करा लें और ये इंश्योर कर लें कि जिस स्टेशन पे आप भेज रहे हैं और जहां से बाइक भेजा जा रहा है वो दोनों स्टेशंस पे ट्रेन 10 मिनट तक रुक रही हो, तभी आप अपना Parcel भेज सकते हैं। Parcel डिपार्टमेंट के ऑफिस से आप अपना एक फॉर्म ले लें और सारा डिटेल्स जैसे कि अपना नाम, एड्रेस, फ़ोन नंबर और जहां भेजना है उसका एड्रेस भर लें। डॉक्यूमेंट्स जो आपको अपने लगाने पड़ेंगे वो हैं आधार कार्ड, जो गाड़ी को रिसीव करेगा उनकी, बाइक की आरसी, इंश्योरेंस की फ़ोटोकॉपी और अगर आप भी ट्रेन में बाइक के साथ ट्रेवल कर रहे हैं तो आपके ट्रेन टिकट का एक फ़ोटोकॉपी। Parcel Charges जो आपको देने पड़ेंगे वो हैं अप्रॉक्स हज़ार किलोमीटर के लिए पच्चीस सौ रुपये आपको लगेंगे। अब मैं यहाँ पे आपके साथ एक ट्रिक शेयर करता हूँ जिससे आप इस चार्ज को करीब पचास परसेंट तक कम कर सकते हैं। आप अपनी बाइक का वैल्यू कम करके Parcel Charge को कम कर सकते हैं। जैसे स्क्रीन पे देखिए, मैंने एक बार एट्टी थाउजेंड की बाइक की वैल्यू मैंने भेजी तो उसके लिए मुझे चार्ज किए गए करीब पच्चीस सौ साठ रुपये। वहीं सेम बाइक को अगर मैंने वैल्यू कम करके पचास हज़ार रुपये कर दी तो उसके चार्ज मुझे देने पड़े करीब पंद्रह सौ उनतीस रुपये। और ये वैल्यू आपके इंश्योरेंस पेपर पे मेंशन होती है। अब आप सोच रहे हो कि इसमें रिस्क तो आ जाएगी, तो इसमें रिस्क ये होता है कि अगर आपकी बाइक चोरी हो जाती है Parcel करने के दौरान तो आपको Indian Railway से उतनी ही वैल्यू मिलेगी वापस में। बट चोरी होने के चांसेस बहुत कम होती है अगर आपने एक बार अपने बाइक को Parcel डिपार्टमेंट में दे दी तो। फॉर्म फिल करके आप अपने बाइक को पैक कर लें। बाइक की पैकेजिंग आप खुद भी कर सकते हैं जूट बैग्स और कार्डबोर्ड से, जो आपको बाज़ार में कबाड़ी वाले के पास से करीब दस से बीस रुपए में मिल जाएंगे। मैंने एक बार स्टेशन के पास खड़े लोगों से करवाया तो पैकेजिंग की उन्होंने चार्ज की करीब छः सौ रुपये और वहीं खुद से की तो करीब पचास रुपये खर्च हुए। तो चॉइस इज़ योर्स। आपने फॉर्म फिल कर लिया है और बाइक भी पैक कर ली है। अब आप Parcel डिपार्टमेंट में बाइक को जमा करवा दें और रसीद ले लें। उसकी ज़रूरत आपको बाइक रिसीव करने वक्त पड़ेगी। अब अगर आप भी सेम ट्रेन में सफ़र कर रहे हैं बाइक के साथ तो ये इंश्योर कर ले कि आपके ट्रेन के लगेज बॉगी में आपकी बाइक लोड हो गई हो।
और अगर साथ में ट्रेवल नहीं कर रहे हैं तो रसीद और बाइक की चाबी को आप अपने प्राइवेट कुरियर से उसी दिन रिसीवर के पास भेज दें और ये इंश्योर कर लें उनसे पूछ कर कि दो से तीन दिन में वहाँ पहुँच जाए। और अगर ये भी नहीं करना चाहते तो किसी पहचान वाले को दे दे जो ट्रेन में सफ़र कर रहा हो। ट्रेन के डेस्टिनेशन पे पहुँचते ही आपकी बाइक अनलोड हो जाएगी। आपके फ़ोन पे मैसेज भी आ जाएगी लोडिंग और अनलोडिंग की। और अगर शाम छः बजे के बाद ट्रेन पहुंची है डेस्टिनेशन पे तो अगले सुबह आपको दस बजे करीब कॉल आ जाएगी कि आप अपनी बाइक आकर रिसीव कर सकते हैं। कॉल आने के छः घंटे के बाद तक कोई चार्ज नहीं लगेगी, लेकिन उसके बाद आपको करीब दस रुपये पर घंटे की चार्ज लगेगी अगर आपने बाइक तब भी रिसीव नहीं की है तो। फुल डे की चार्ज की बात करें तो यहाँ पे ढाई सौ रुपये है पूरे चौबीस घंटे की।
दोस्तों मैं अभी आ गया हूँ देहरादून रेलवे स्टेशन में Parcel डिपार्टमेंट पे। यहाँ पे मेरी बाइक आ गई थी शाम को ही, अभी करीब बारह बज रहे हैं। तो चलते हैं उनसे अपनी बाइक की डिलीवरी लेते हैं। बाइक की डिलीवरी के पहले उन्होंने मुझे फ़ोन करके बता दिया था कि आपकी बाइक आ गई है और आप अपना आधार कार्ड और जो रिसिप्ट आपको दिया गया था सबमिट करने के समय बाइक को वो लेकर आएँ। तो मैं वो लेकर आ गया हूँ। साथ में मैंने पेट्रोल भी ले लिया है पास के पेट्रोल पंप से अपने बॉटल में। तो चलिए डिलीवरी लेते हैं।
आपके बाइक की चाबी और रसीद कुरियर से पहुंच गई हो तो बाइक जाकर रिसीव कर ले सेम Parcel डिपार्टमेंट के ऑफिस से ही, और अनपैक करके उसमें पेट्रोल डलवा कर आप मज़े कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि अगर आपकी बाइक इस दौरान डैमेज हो जाती है तो क्या आपको Indian Railway उसका भुगतान देगी? तो Parcel करते वक्त अगर आपकी बाइक डैमेज हो जाती है इस बीच में तो Indian Railway से रिफंड लेना बहुत ही मुश्किल काम है। मैंने पूछा तो उन्होंने कहा कि Indian Railway के अनुसार बाइक बाइक को हमेशा हार्ड बॉक्स में पैकेजिंग करने को कहा जाता है और अगर तब कुछ हो जाता है आपके बाइक के साथ तो Indian Railway रिफंड करेगी।
देखते हैं कि इस पूरे प्रोसेस में हमें खर्च कितनी आई है। लेकिन अगर ट्रेन से बाइक भेजने का ये प्रोसेस आपको थोड़ा प्रॉब्लमेटिक लग रहा हो तो इस वीडियो को आप पे एक लाइक और शेयर करें, क्योंकि अगर इस वीडियो पे एक लाख लाइक्स या फिर एक मिलियन व्यूज़ आते हैं तो मैं आप लोगों के लिए एक ऐसा वीडियो बनाने वाला हूं जो कि सबसे ईजीएस्ट वे होगा बाइक भेजने का एक शहर से दूसरे शहर।
ट्रेन से बाइक Parcel करने के लिए आपके खर्च होंगे, यहाँ पे आप देखिए पैकेजिंग में पचास से सौ रुपये अगर आप खुद से करते हैं तो। Parcel में आप आपके लगेंगे पंद्रह सौ रुपये और चाबी और रसीद कुरियर करने में सौ रुपये, तो कुल आप करीब अठारह सौ रुपये में आप अपना bike Parcel कर सकते हैं दूसरे शहर। और यहाँ पे आपने सेव किया है हज़ार रुपये अगर आप वैल्यू कम करके अपनी बाइक की डालते हैं तो, पाँच सौ रुपये अगर आप खुद पैक करते हैं तो, और हज़ार रुपये अगर आप खुद ट्रेवल ना करके अगर आप अपना चाबी कुरियर करते हैं तो कुल पच्चीस सौ रुपये आप यहाँ पे सेव कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप पचास से अस्सी परसेंट तक की सेविंग कर सकते हैं। अब तो इस चैनल को एक सब्सक्राइब बनती है दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप मेरे ट्रेवल वीडियोस को देखकर एंजॉय करें। Bye bye.